इस इंडिया का सुरुवाद जो करने वाड़े हैं, वो इंडियन नैशनल लोगदल पार्टी है। आज ना तो सरकार है और आज ना इस सरकार के ओपर किसी को वरोसा है। आज तो लुटेरों का इत गिरो है। इस इंडिया का सुरुवाद जो करने वाड़े हैं, इस इंडिया का सुरुवाद जो करने वाड़े हैं, वो इंडियन नैशनल लोगदल पार्टी है। हमने 25 सिप्टमबर को पिछले साल के फट्यबाद के अंदर 14 राजमेताओं को अलग अलग पार्टीयों के जो परमुक्ते उनको बुलाया था। और वहां चोदरी ओंपर का चोटाला ने नितिश्ची से यह का था, कि आप जो अगवानी करों। मेरी सोच है, चोदरी देविलाल की सोच थी कि देश का पोजिशन की खठा हो। और जब तक पोजिशन मजबूत नहीं होगा, तो सत्तापक्ष के लोग अपनी मनमर्जी करें। मनमर्जी करने वाली सरकार को बदलने के लिए खठा होना पड़ेगा। और तब इकठा कि उन्होंने मुहीम चलाई और नितीश जी कोड़ कहा, कि आप इसके अगवानी करों। नितीश जी ने उसके बाद इस चीज पे लगातार अपना परियास किया। उसी का नतीजा है कि आज 26-27 पार्टियां उसमें शामिल हो। और भी मुझे लगता आने वाड़े टाइम में और भी कुछ दल जो है, इसमें और शामिल हो। उस वकत ये बात आई थी हमारे सामने, कि कॉंग्रेस के साथ भी हमें इसमें कठा करना चाहिए। तो टाला साब नहीं यह कह था, हमें कोई प्रेज नहीं है कॉंग्रेस। अगर कॉंग्रेस सरी डंग से इस धर्म को निभाना चाहेगी तो उसका भी स्वागत है। कैजिती रिपोर्ट आईए सर। उसने कहा, इसमें इस तुष्ट लिखा है कि यह सरकार नहीं ब्रश्टा चाहर चाहरा है। ब्रश्टा चाहर भी है, और दूसरा जो है, कानून बेवस्ता भी खतम होगी परदेश में। इसका एक उधारन आपको बताता हूँ, आप विजसाफ से पूछना, विजसाफ से मिलते हो आप लोग, आप उन से जरूर पूछना, कि जब नू का दंगा होगा था, मुख्य मंत्री ने कहा था, यह बड़ी साजिस है, तो आप हो मिनिस्ट आप बताओ, साजिस करी किसे न कि अब अब तक आप किस तεय तक पोंच्चे हो दूसरा उस से एक स्वाल और करना है, कि आपने यह बात प्रेश के सामने कैसे कही, कि सारे इश्यू के मुख्य मंत्री ही बता सकता है, मुझे जानकारी नहीं है, फिर आप किस तिस कर हो मिनिस्टर को, मुख्य मिनिस्टर को यह पता नहीं है, तेरे परदेश के अंतर आज एक साजिस के तहत दंगे हो रहे हैं, आज लोगों को आपसी वाईचारी को खतम करने का एक सभी अंतर रचा जा रहे हैं, उसका कौन जुमेवार है, आज ना तो सरकार है, और आज ना इस सरकार के ओपर किसी को वरोसा है, आज तो लोटेरों का एक गिरो है, जो दोनों आतर से इस परदेश को लूटने में लगा हुआ है, और जिसने इस परदेश को फोखला कर दिया, आम आज भी सरकार से परिशान है, आप अतरकार साथी हो, मैं एक चीज आप से पूछना चाहता हूँ, वुख्यमंत्री कहता है, को कोई परची निर, कोई खर्ची निर, जो जितना योग्य होगा, उसको उसके मताविक जोग मिल जाएगा, आप सब पड़े लुखे प्रिवार से समुझ रखते, आप पड़ी लिखी कॉमिनिटी के लोग दो, आपके घरों में बच्चे होंगे, आपके भाई होंगे, बैन जितने तुम हो, कि लगया किसी एक कब, लगया किसी था, तो फिर परची खर्ची कहां दे, जो नोकली लगते हैं इसका मत्तब वो खर्ची दे करके लग रहे हैं, फिर तो सिधा सा तरीका है, इनोंने तो परची और खर्ची के नाम के उपर लूट में चाहिए, किसी भी आ कोई मेरिट निया इंगे, जितने भी लोगों को जोग देते हैं, उससे पहले एडवांस में तन्खा के पैसे लगते हैं, पैसे दो फे नोकली रहेंगे, चोद्रियोंपर का चुटाला का रास था, नोकली लगते थे एक नहीं लगते थे, लगे एक नहीं लगे, आप जैस का नोकली देना है, आज नोकली नहीं दी जा रहे है, आज तो बेची जा रहे है, अमारा राज बनाओ, आप अमारा सयोग करो, हम जुरूर्ट मंद को हरीकों, रोजगार और नोक्री देने का का म करेंगे, हम क्वोट पक्षपात निइ तराहैंगे, हार आलत में